Hello friends, Java language सीखने की इस सीरीज में आज ही हमारा लेक्चर नंबर 19 का पार्ट वन है, जिसके अंदर हम देखेंगे arithmetic operators in Java. इसके पिछले वाले वीडियो यानी कि लेक्चर नंबर 19 के पार्ट जीरो के अंदर हमने ऑपरेटर का इंट्रोडक्शन प्लस ये कितने टाइप्स के होते हैं इनको बड़े डीप के अंदर देखा था। तो अगर आपने लेक्चर नंबर 19 का पार्ट जीरो नहीं देखा है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इसी प्लेलिस्ट में जाके वो वाला वीडियो देख लीजिए। और अगर आपने लेक्चर नंबर 19 का पार्ट जीरो देख लिया है तो चलिए फ्रेंड्स बिना देरी के फटाफट शुरू करते हैं लेक्चर नंबर 19 का part one arithmetic operators in Java. तो फ्रेंड्स देखिए, नाम पे आप मत जाइए arithmetic operators क्या होते हैं, क्योंकि ये जो नाम है ये थोड़ा सा भोकाल बनाने के लिए बनाए गए हैं। क्योंकि अगर मैं आपको सिंपली बोलता कि अच्छा आज हम Java के अंदर सीखेंगे जोड़ बाकी गुणा भाग, जिसको अपन बोलते हैं addition subtraction multiplication division, तो क्या आपको मजा आता? आप बोलते हैं यार क्या बोल रहे हो यार, जोड़ बाकी ये तो हम बचपन में ही सीख लिए थे। देखिए इसीलिए थोड़ा सा भोकाल बनाने के लिए ट्रिकी वर्ड्स को काम में लिया गया है। आज हम सीखेंगे arithmetic operators in Java. <laughs> ठीक है, तो देखिए अपने पास Java के अंदर कई सारे operators हैं। अब लोगों ने कहा कि इनको मिक्स ना करके इनके बिहेवियर के हिसाब से, इनके काम के हिसाब से, ये किस तरीके के ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं, इनके हिसाब से हम इनको थोड़ा-थोड़ा कैटेगराइज कर देते हैं। तो Java वाले ने इनको आठ टाइप्स में कैटेगराइज किया और आज हम इसका सबसे पहला टाइप देखेंगे arithmetic operators. अब देखिए सुनने में जितना कॉम्प्लेक्स है इतना ही सिंपल है। arithmetic operators मतलब जो अपने अर्थमेटिक ऑपरेशन करने के लिए काम में आते हैं, यानी कि ऐसे operators जिनसे हम अर्थमेटिक कैलकुलेशन करते हैं। अर्थमेटिक कैलकुलेशन का मतलब जो आपने बचपन के अंदर addition subtraction multiplication division किया था, ठीक है, इन्हीं को अपन बोलते हैं arithmetic operators, जो ये कैलकुलेशन काम करने के लिए काम में आते हैं। ठीक है, अब देखिए एक बार आप डेफिनेशन पे थोड़ा सा गौर कर लीजिए। Arithmetic operators are used to perform arithmetic operation on variables and data, यानी कि अगर आपके पास कुछ वेरिएबल्स है या कुछ डेटा है, उनके आप ऊपर आप arithmetic ऑपरेशन परफॉर्म करना चाहते हो। arithmetic ऑपरेशन का मतलब addition subtraction multiplication division, तो इनके लिए अपने को arithmetic operators दिए गए हैं। अगर आपको दो नंबर को जोड़ना है, जैसे टू और थ्री, इनको अगर आपको जोड़ना है तो आप इस वाले सिंबल को काम में लीजिए। इसको क्या बोलते हैं? एडिशन सिंबल, ठीक है, एडिशन सिंबल या एडिशन operator, ठीक है। अब आप अगर इस लेक्चर के अंदर है तो आप operator वर्ड काम में लीजिए, रियल वर्ल्ड के अंदर आप सिंबल बोल सकते हो, ठीक है। अगर इन्हीं दो नंबर को आपको सब्ट्रैक्ट करना है तो आपको टू माइनस थ्री, यानी कि आपको ये वाला सिंबल काम में लेना पड़ेगा। ये दो सिंबल तो आप बचपन से काम में लेते आए हो। अब देखिए अगर आपको दो नंबर को मल्टीप्लाई करना है तो आप बचपन के अंदर कौन सा सिंबल काम में लेते आपने? ये वाला सिंबल। लेकिन अब आपको कौन सा सिंबल काम में लेना है Java के अंदर? ये स्टार वाला, जिसका मतलब क्या होता है? multiplication की। अब आप इन दो नंबर को मल्टीप्लाई करना चाहते हो।
अगर आप इन दो नंबर को डिवाइड करना चाहते हो, ठीक है, डिवाइड करना चाहते हो, तो आपको कौन सा सिंबल काम में लेना है, ये वाला सिंबल। बचपन में शायद आपने ये वाला सिंबल काम में लिया होगा इस तरीके से टू डिवाइड बाई थ्री, लेकिन Java के अंदर डिवाइड करने के लिए आपको ये वाला सिंबल काम में लेना है। अब देखिए आपके लिए ये वाला सिंबल नया है, ये जो परसेंटेज वाला सिंबल है ये आपके लिए नया है। अब मैं आपको बताता हूं इस सिंबल का मतलब क्या होता है, बाकी सब सिंबल आपके लिए नॉर्मल है। देखिए आप मुझे बताइए टेन डिवाइड बाई टू करता हूं तो क्या आता है अपने पास आउटपुट में? आप कहते हो कि फाइव आता है। चलो एक बार आप मुझे इसको डिवाइड करके बताओगे? आप कहोगे सर क्या आप Java सिखाते सिखाते हमको पहली क्लास की कैलकुलेशन सिखा रहे हो। देखिए मेरी बात ध्यान से सुनिए, मैं टेन को इस तरीके से, जिस तरीके से अपन बचपन के अंदर डिवाइड करते थे टू का, तो इसमें क्या हुआ, आ, दो का भाग या दो से डिवाइड किया तो पांच बार गया, उसके बाद में यहाँ पे आया दस और उसके बाद में आ गया जीरो। चलो ठीक है, सेम मैं ये करता हूँ, टू को डिवाइड कीजिए आप इलेवन से, तो क्या होगा आप मुझे बताइए। दो का भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा, यहाँ पे गया पांच बार, यहाँ पे आया दस और यहाँ पे रिमाइंडर बचाइए। ये जो बचता है लास्ट में ये क्या है, ये है रिमाइंडर, करेक्ट, इसको अपन बोलते हैं रिमाइंडर, ये है रिमाइंडर। अब देखिए Java वालों ने आपको डिवाइड करने के लिए आपको सिंबल दे दिया, multiplication के लिए भी आपको सिंबल दे दिया, Subtraction पे दे दिया, लेकिन आपको रिमाइंडर कैलकुलेट करने के लिए कि कोई भी नंबर है इसमें एक दूसरे नंबर का भाग देंगे तो उसके बाद में रिमाइंडर कितना आएगा, वो रिमाइंडर कैलकुलेट करने के लिए आपको ये मॉडुलस सिंबल दिया गया है। तो टू मॉडुलस फाइव का मतलब क्या होगा, या टेन मॉडुलस फाइव का मतलब क्या होगा, या टेन मॉडुलस थ्री का मतलब क्या होगा। इसका सिंपल मतलब होगा कि दो का पांच में भाग दो, ठीक है, सॉरी इसका सिंपल मतलब होगा पांच का दो में भाग दो, जो भी रिमाइंडर आए वो आंसर में आ जाएगा। पांच का दस में भाग दो, जो भी रिमाइंडर आए वो आंसर, जैसे पांच का दस में भाग देंगे तो रिमाइंडर क्या आएगा, जीरो आएगा। तीन का दस में भाग देंगे, इसको आप सिंपली ये समझिए टेन डिवाइड बाई थ्री और इसमें से रिमाइंडर क्या आता है वो। तो देखिए इसका टेन को अगर मैं थ्री से डिवाइड करता हूं तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ थ्री, तो ये थ्री बार गया और यहाँ पे नाइन आया, रिमाइंडर कितना है वन, तो इसका आंसर क्या आएगा, वन आएगा। इसका आंसर क्या आएगा ये मैं आपके लिए अभी सस्पेंस रखता हूं, ये जब मैं आपको कोड के अंदर पर प्रैक्टिकल देखेंगे तब मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो मॉडुलस सिंबल का सिंपली मतलब क्या है कि रिमाइंडर कितना आता है। अब देखिए इसका यूज कहां पे होता है, एक बार मैं आपको बता देता हूं। आपको चेक करना है कि नंबर इवन है या ऑड है। तो देखिए ये अपन कैसे चेक करेंगे, कोई भी नंबर को इवन या ऑड चेक करने के लिए आप क्या करते हो, उसको दो से डिवाइड करते हो। दो से डिवाइड करने के बाद में अगर आपका रिमाइंडर वन आता है, रिमाइंडर वन आता है तो इसका मतलब क्या हुआ, वो नंबर ओड है। अगर रिमाइंडर जीरो आता है तो वो नंबर क्या है, इवन है। थोड़ा सा आपको बचपन में ले चलता हूँ। टेन इवन है या ओड है चेक करने के लिए आप दो का भाग दीजिए, पांच बार गया, दस है, रिमाइंडर जीरो है, तो मतलब टेन क्या है, टेन है इवन नंबर। इलेवन क्या है, दो का भाग दो, पांच बार गया, दस आया, रिमाइंडर एक बच गया, यानी कि एक इलेवन जो है वो क्या है, सॉरी ओड नंबर है। तो किसी भी नंबर को ओड या इवन चेक करने के लिए क्या करते हैं हम, उस नंबर में दो का भाग देते हैं, और अगर रिमाइंडर वन आता है तो वो क्या है, ओड है, अगर रिमाइंडर जीरो आता है तो वो क्या है, इवन है। ये काम अपन ऑपरेटर की हेल्प से आराम से कर सकते हैं। टेन मॉडुलस टू, अगर ये बराबर है किसके, जीरो के, तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो नंबर है टेन वो क्या है, वो एक इवन नंबर है। अगर टेन मॉडुलस टू, सॉरी अगर इलेवन मॉडुलस टू करेंगे तो आपके पास रिमाइंडर क्या आएगा, वन आएगा। इसका मतलब क्या है, जो आपका ये इलेवन है ये क्या है, ये है एक ओड नंबर, ठीक है। तो मॉडुलस सिंबल इसको बोलते हैं अपन, मॉडुलस सिंबल ये अपन ने बचपन में नहीं पढ़ा है लेकिन लैंग्वेज के अंदर ही आता है। तो मॉडुलस सिंबल का मतलब क्या है कि कोई भी नंबर है इसके अंदर आप अगर दूसरे नंबर का डिवाइड करते हो तो जो भी अपने पास रिमाइंडर बचता है वो अपने पास आउटपुट में आ जाता है, ठीक है। तो आउटपुट में क्या आएगा, रिमाइंडर आएगा। पांच में तीन का भाग दोगे तो रिमाइंडर कितना आएगा, दो। तो अगर मैं ये लिखता हूं फाइव मॉडुलस टू तो इसका आंसर क्या आएगा, थ्री आएगा। थ्री कैसे आएगा कि पांच में दो का भाग दीजिए, अरे सॉरी रिमाइंडर आएगा वन। पांच में दो का भाग दीजिए, जैसे फाइव के अंदर मैं दो का भाग देता हूं तो कितने बार गया, दो बार गया, आया चार, रिमाइंडर क्या बचा वन। अगर इसी जगह मैं थ्री लिख देता हूं फाइव मॉडुलस थ्री, तो इसका मतलब क्या हुआ, भाग गया एक बार, यहाँ पे आया थ्री, तो रिमाइंडर कितना आया पर टू, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब शायद मैंने यहाँ पे होच-पोच कर दिया है, तो एक बार अपन थोड़ा सा नीचे चलते हैं और मैं आपको सिंपली इनका मतलब बता देता हूं। अपने पास पांच arithmetic operators होते हैं, ठीक है, फाइव। हालांकि ये बहुत सिंपल टॉपिक है लेकिन फिर भी मैं इसको बड़ा क्यों कर रहा हूं, ताकि आपके दिमाग में चीजें रहें। प्लस, माइनस, स्टार और डिवाइड, ये किस लिए काम आता है, डिवाइड करने के लिए। इनको arithmetic operators को हमेशा अपना काम करने के लिए दो ऑपरेंड की जरूरत होती है। कितने की, दो ऑपरेंड मस्ट है। क्या है, मस्ट है, यानी कि arithmetic operators को अपना काम करने के लिए दो ऑपरेंड की जरूरत होती है। डिवाइड, एस्ट्रिक्ट, ये और ये। इसके अलावा एक और नया है जिसका अपन बोलते हैं मॉडुलस। ये क्या करता है कि कोई भी नंबर को दूसरे नंबर से डिवाइड करो, जो भी रिमाइंडर बचे वो अपना आंसर में आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, अपने पास ये पांच ऑपरेटर है, ठीक है, मॉडुलस। अब सोचिए एक एक्सप्रेशन में लिखता हूं two multiply three modulus five minus four divide nine multiply three plus two. अब देखिए ये एक एक्सप्रेशन है, बचपन में आपने ऐसे एक्सप्रेशन खूब सोल्व किए होंगे और देखिए लैंग्वेज के अंदर भी आपको एक्सप्रेशन सोल्व करने आने चाहिए। अब देखिए ये एक्सप्रेशन है, इसके अंदर ऑलमोस्ट सारे operators आ गए हैं, तो इनमें से कौन सा पहले सोल्व होगा operator, कौन सा बाद में सोल्व होगा, यानी कि operators की कोई ना कोई प्रायोरिटी होती है। अदरवाइज क्या होगा कि सारे के सारे operators लड़ मरेंगे, कोई आंसर कुछ लाएगा, कोई आंसर कुछ लाएगा, ठीक है। तो देखिए इसका जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं कि मान लीजिए मैं इसको मेरे हिसाब से सोल्व करता हूं, अगर कोई भी प्रायोरिटी नहीं होती तो मैं क्या करता, इसको ऐसे लिखता, ठीक है, और मैं इसको फाइव माइनस फोर कितना हो जाता, वन हो जाता, डिवाइड बाई नाइन स्टार ये थ्री प्लस टू को मैं कितना कर देता, फाइव कर देता। एक आदमी तो ये कर रहा है, दूसरा ये कर रहा है क्या, टू मल्टीप्लाई, अब देखिए थ्री मॉडुलस फाइव, फाइव का थ्री में भाग देंगे तो कितना रिमाइंडर आएगा मुझे आप बताइए, तो इसकी वैल्यू होगी थ्री। अब देखिए थ्री क्यों हुई, एक बार आप और रूल यहाँ ध्यान रख लीजिए, यहाँ पे मैं और करता हूं कि देखिए जब फर्स्ट नंबर, अब देखिए मॉडुलस का मतलब क्या होता है, जैसे फाइव मॉडुलस थ्री का मतलब आप सिंपली ये समझ लीजिए फाइव डिवाइड बाई थ्री, ठीक है। इसके बाद में क्या रिमाइंडर आता है, लेकिन अगर पहले वाला नंबर छोटा होता है जैसे नाइन मॉडुलस सिक्सटीन, तो अगर पहले वाला नंबर छोटा हो जाता है तो हमेशा मॉडुलस के अंदर आंसर वही आ जाता है। क्यों? क्योंकि देखिए सोलह का अगर मैं नौ में भाग देता हूं तो क्या होगा, जीरो बार जाएगा और अपने पास रिमाइंडर क्या बच जाएगा, नाइन। तो याद रखिए रिमाइंडर के अंदर एक रूल modulus operator के अंदर, यहां पे मैं हटा के लिख देता हूं कि if first number is less than second number in modulus then output, जिसको पर रिमाइंडर भी बोलते हैं, इक्वल टू फर्स्ट नंबर, ठीक है, फर्स्ट नंबर। अब देखिए दूसरे आदमी ने क्या किया कि इसका रिजल्ट क्या है, थ्री प्लस फाइव और उसके बाद में इन्होंने लिखा minus four divide by nine into और इसने फाइव लिख दिया। यानी कि अगर एक ही एक्सप्रेशन के अंदर मल्टीपल operators काम में आते हैं, ध्यान से सुनिए, अगर एक ही एक्सप्रेशन के अंदर मल्टीपल operators काम में आते हैं तो उसके रिजल्ट डिफरेंट डिफरेंट आ सकते हैं अगर हमें operators की प्रायोरिटी नहीं पता है। इसलिए Java वाले ने कहा कि हम आपको operators की प्रायोरिटी बताते हैं, उसी प्रायोरिटी पे operators को सोल्व कीजिए, ठीक है। तो अपन इस एक्सप्रेशन को लेते हैं, ठीक है, देखिए, अब देखिए इसके अंदर कौन-कौन से operators आ रहे हैं, ऑलमोस्ट सारे आ रहे हैं। तो मेरी बात ध्यान से सुनिए, स्टार यानी multiplication, division और मॉडुलस, इन तीनों की प्रायोरिटी होती है सेम, और arithmetic operators के अंदर सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी इन्हीं की होती है। उसके बाद में प्रायोरिटी किसकी आती है, प्लस और माइनस, इनकी प्रायोरिटी सेम होती है लेकिन इनसे इनकी प्रायोरिटी लेस होती है। तो जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ, यहाँ पे इंक्रीजिंग प्रायोरिटी लिखता हूं मैं, इंक्रीजिंग प्रायोरिटी यानी कि जो सबसे नीचा होगा उसकी सबसे कम प्रायोरिटी होगी, सबसे ऊपर होगी उसकी सबसे ज्यादा प्रायोरिटी होगी। तो प्लस माइनस और उसके बाद में आएगा स्टार डिवाइड और ये। तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर आपको एक ही एक्सप्रेशन के अंदर इनमें से सारे सिंबल मिल जाए या कुछ भी सिंबल मिल जाए तो आपको किस तरीके से सोल्व करना है। सबसे पहले आप मल्टीप्लाई, division या मॉडुलस, इन तीनों में से कोई भी सोल्व कर सकते हो। उसके बाद में आपको ये सोल्व करना है प्लस और माइनस। कैसे, इसी एग्जांपल से अपन देखते हैं। देखिए सोल्व करने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है, यहाँ पे आइए और देखिए सबसे पहले आपको मल्टीप्लाई का यहाँ पे मिल गया, तो सबसे पहले आप मल्टीप्लाई को सोल्व कर लीजिए। मल्टीप्लाई को कैसे सोल्व करना है कि मल्टीप्लाई के पहले क्या है और बाद में क्या है, उन सिंबल के आगे ब्रैकेट लगा दीजिए, ठीक है, और इनको सोल्व कीजिए। टू थ्री या टू इंटू थ्री कितना हो गया, सिक्स हो गया, six modulus five minus four divide nine multiply three plus two, ठीक है। अब देखिए आप मॉडुलस है, मल्टीप्लाई है, डिवाइड है, आप मॉडुलस को सोल्व कर लीजिए। सिक्स डिवाइड बाई फाइव, रिमाइंडर कितना आएगा, वन आएगा। तो यहाँ पे क्या आएगा, one minus four divide by nine into three plus two. अब आप देखिए यहाँ पे क्या आ गया, यहाँ पे आ गया डिवाइड और यहाँ पे क्या भी आ गया multiplication. तो अब आपके बीच में कंफ्यूजन आ गया क्या कि सर देखिए डिवाइड की और स्टार दोनों की प्रायोरिटी सेम होती है, तो मैं क्या करूं, वन माइनस, पहले तो मैं ये कर सकता हूं four divide by nine multiply three plus two भी हो सकता है, या फिर वन माइनस फोर डिवाइड बाई नौ तीन सत्ताईस। तो इनमें से सर कौन सा सही है, ये तो क्या हो गया, ऊपर वाला तो हो गया one minus four into three divide by nine और नीचे वाला क्या हो गया one minus four divide by twenty seven, यानी कि नाइन इंटू थ्री। तो इनमें से कौन सा सही है, क्योंकि अब भी कंफ्यूजन हो गया। Java वाले ने प्रायोरिटी तो बता दी, लेकिन दो सिंबल अगर लगातार आ गए तो अब अपन क्या करें। तो देखिए मैं आपको एक रूल और बताता हूं, क्योंकि मैं आपको प्रॉब्लम के साथ रूल याद दिलवाना चाहता हूं, अदरवाइज क्या होगा, आप ये सारी चीजें भूल जाओगे। देखिए प्रायोरिटी क्या होती है, स्टार, डिवाइड और मॉडुलस, इनकी प्रायोरिटी सेम होती है, प्लस माइनस इनकी प्रायोरिटी सेम होती है, लेकिन सबसे ज्यादा प्रायोरिटी ये होती है और ये होती है। लेकिन जो भी एक्सप्रेशन है Java के अंदर, जो भी आपको एक्सप्रेशन दिया हुआ है वो आपको हमेशा लेफ्ट टू राइट सोल्व करना है, यानी left to right, left to right जो जो सिंबल आए सोल्व करते जाओ। अब देखिए इस केस में क्या होगा, यानी कि लेफ्ट टू राइट। इस केस में क्या होगा, इसका तो आंसर सिंपली आ जाएगा क्या, वन माइनस। अब आप देखिए यहाँ पे आपको ये नहीं समझ में आ रहा फोर डिवाइड बाई नौ तीन सत्ताईस करना है या फिर four divide by nine into three करना है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, लेफ्ट टू राइट चलना है। लेफ्ट में कौन सा सिंबल है, डिवाइड, तो आपको लिखना है फोर डिवाइड बाई नाइन, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे ब्रैकेट लगाइए, फिर वापस इसको सेम लिखिए, प्लस टू लिखिए। अब क्या होगा, वन माइनस फोर को नाइन से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, हाँ मुझे नहीं पता, एक बार मैं कैलकुलेटर से करके देखता हूँ। Zero point four four, zero point four four आया, ठीक है। अब क्या करना है, वापस से थ्री प्लस टू में आ जाना। अब कौन सा सिंबल आया, ये आया स्ट्रिक्ट वाला सिंबल। इसको सोल्व करो, वन माइनस इसकी हो जाएगी वन पॉइंट जो भी होगी वैल्यू, मान लीजिए फोर हो गई प्लस टू हो गई। अब देखिए लेफ्ट टू राइट आपको आना है, तो लेफ्ट टू राइट क्या है, वन माइनस फोर, तो ये क्या हो गया माइनस जीरो पॉइंट फोर बचा, प्लस टू किया तो क्या हो गया वन पॉइंट सिक्स आंसर आया। तो इसलिए मैं आपको एक रूल बता देता हूं कि priority rule, P R I O R I T, priority rule, ठीक है। हाईएस्ट प्रायोरिटी किसकी होती है, हाईएस्ट प्रायोरिटी स्टार, डिवाइड और मॉडुलस, इन तीनों की प्रायोरिटी सेम होती है और उसके बाद में किसकी होती है, प्लस और माइनस की होती है। और Java का जो भी एक्सप्रेशन है, आपको जो भी एक्सप्रेशन दिया हुआ है उसको आपको लेफ्ट टू राइट सोल्व करते जाना है। लेफ्ट टू राइट सोल्व कीजिए और अगर आपको सेम प्रायोरिटी के दो सिंबल एक साथ मिल जाते हैं तो आप क्या कीजिए, उसको लेफ्ट टू राइट कैलकुलेट कीजिए, ठीक है। अदरवाइज अगर एक साथ नहीं मिलते तब तो सही है, लेकिन अगर आपको कहीं पे ये लगे कि मैं इनमें से क्या करूं, four divide by seven into three करूं या four divide by nine into three जो भी है, इसको मैं कैसे करूं, तो आपको क्या करना है, लेफ्ट टू राइट चलना है। जैसे अपन इस केस में यहाँ पे फंस गए थे, एक बार मैं दिखाता हूं, यहाँ पे अपन फंस गए थे कि अब मेरे को क्या करना चाहिए, फोर डिवाइड बाई नाइन पहले करना चाहिए या फिर नाइन इंटू थ्री पहले करना चाहिए। तो आपको क्या करना है, हमेशा लेफ्ट टू राइट चलना है इस केस में, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गई होगी। अब चलिए फटाफट हम कर लेते हैं इसका प्रैक्टिकल, क्योंकि थ्योरी को ज्यादा लंबा करने का मतलब नहीं है, ठीक है। तो चलिए मैं चलता हूं अब अपने इंटेलिजे पे। इंटेलिजे क्या है, अपनी वो आईडी है, वो अपनी नोटबुक है जहां पे हम अपना सारा कोड लिखते हैं और इसका इंट्रोडक्शन मैंने आपको लेक्चर नंबर 18 के अंदर पूरा बता दिया। तो चलिए मैं फटाफट चलता हूं अपनी आईडी पे। तो फ्रेंड्स मैं अब अपनी इंटेलिजे आईडी पे आ चुका हूं और अब यहाँ पे आपको एक एम्प्टी प्रोजेक्ट बनाना है। अगर आपको नहीं पता एम्प्टी प्रोजेक्ट कैसे बनाते हैं तो मैंने लेक्चर नंबर 18 के अंदर इसको काफी डीप में बताया है। एक बार मैं आपको और बता देता हूं। आपको यहाँ फाइल पे क्लिक करना है, ओपन पे क्लिक करना है, सॉरी न्यू पे क्लिक करना है, प्रोजेक्ट पे जाना है और यहाँ पे आप एम्प्टी प्रोजेक्ट सेलेक्ट कर लीजिए, इसका एक नाम दे दीजिए और आप ओके कर दीजिए। जैसे ही आप ओके करोगे आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। अब यहाँ पे मैंने एक फाइल बना रखी है, इसको मैं डिलीट कर देता हूं, ठीक है।
डिलीट कर दिया। अब मैं राइट क्लिक करके आपको क्या करना है, यहाँ पे न्यू और Java क्लास पे ओके करना है और यहाँ पे अब मैं करता हूँ arith A R I T H M E T arithmetic operators, E R A T O R S arithmetic operators आपको ये लिख दिया। एंटर करते हैं और आप देखिए Java ने अपने को इतना कोड लिख के दे दिया है। अब ये Java ने क्या किया, Java ने एक क्लास बनाई है। अब देखिए अभी अपन कुछ ज्यादा नहीं देख रहे हैं, अभी अपन सिर्फ arithmetic operators को समझना चाह रहे हैं। तो मैं यहाँ पे एक मेन मेथड बना लेता हूँ। मैं यहाँ पे मेन लिख के टेप दबाता हूँ तो आप देखिए इस आईडी ने ऑटोमेटिकली पूरा कोड लिख दिया है मेन मेथड बनाने का। ठीक है, public static void main string, यहाँ पे अपन हमेशा ए लिखते आए थे, यहाँ पे आप कुछ भी लिखो। ठीक है, अब मैंने आपको बताया कि हमारे पास कौन-कौन से operators है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ प्लस, माइनस, multiplication, division और मॉडुलस। चलिए हम इस एक एक operator को देखते हैं। तो मैं क्या करता हूं कि सबसे पहले स्क्रीन पे प्रिंट कराता हूं। आप देखिए system dot out dot print, ठीक है, आप इसके अंदर आप कुछ भी प्रिंट करा सकते हो। तो मैंने क्या लिखा, मैंने लिखा टू प्लस फाइव। अब बताइए इसका आंसर क्या आना चाहिए, आप कह रहे हो सेवन आना चाहिए, चलो ठीक है। दूसरा मैंने लिखा टू माइनस फाइव, इसका क्या आना चाहिए, माइनस थ्री, चलो टू मल्टीप्लाई फाइव और मैं लिखता हूं टू डिवाइड फाइव, ठीक है। और यहां पे मैं लिखता हूं टू मॉडुलस फाइव और कंट्रोल डी दबा के लिखता हूं फाइव मॉडुलस टू। अब आप मुझे बताइए इनका आंसर क्या क्या आना चाहिए। ये सिंपली arithmetic operators है, अभी मैं बताऊंगा आपको इनको वेरिएबल से किस तरीके से करना है। तो यहाँ पे हमने क्या लिया है, यहाँ पे हमने डायरेक्टली arithmetic operators को काम में लेते हुए एक्सप्रेशन लिख दिया है। अब मैं अगर इसको रन करता हूं तो देखते हैं हमारे पास आउटपुट में क्या आता है। रन करने के लिए आपको इस बटन पे क्लिक करना है। अब आपको Java सी Java करके उस तरीके से कुछ भी नहीं करना है, आपको आईडी डायरेक्टली शॉर्टकट प्रोवाइड करती है। शुरुआत में मैंने आपको इसलिए बताया वो प्रोसेस ताकि आपको पता चले इंटरनली कैसे फ्लो चलता है। चलिए थोड़ा सा वेट करते हैं। तो अब आप देखिए हमारा रिजल्ट क्या आया। आप देखिए सात बिल्कुल सही है, माइनस तीन बिल्कुल सही है, टेन सही है, लेकिन ये आप देखिए टू डिवाइड बाई फाइव अपने पास क्या आया, जीरो आया। ये जीरो क्यों आया, ये अपने आप में एक इंटरेस्टिंग बात है, इसको अपन जानेंगे। टू मॉडुलस फाइव अपने पास क्या आया, टू आया।
क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया था अगर फर्स्ट नंबर छोटा होता है सेकंड नंबर से तो आंसर हमेशा फर्स्ट नंबर आता है। सेकंड वाले में फाइव मॉडुलस टू का आंसर कितना आया, वन आया, जो कि एक्सपेक्टेड है। अब आपके मन में आ रहा है कि सर ये जो चीज है ये हमको नहीं समझ में आई, जो है टू डिवाइड बाई फाइव जीरो क्यों आया। देखिए रूल्स क्या है कि जब भी आप एक इंटीजर को इंटीजर से डिवाइड करोगे तो रिजल्ट हमेशा इंटीजर आएगा। याद रखिए जब भी आप एक इंटीजर को इंटीजर से डिवाइड करोगे तो रिजल्ट हमेशा इंटीजर ही आएगा। अब देखिए दो को पांच में डिवाइड कर रहा हूं तो रिजल्ट क्या आ रहा है, जीरो पॉइंट फोर आ रहा है, तो इसका इंटीजर क्या हो गया, जीरो हो गया। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे लिखता हूं थ्री लिखता हूं तो देखिए क्या आता है, रन करते हैं, देखिए अभी भी जीरो आ रहा है। यानी कि जब भी आप एक इंटीजर को इंटीजर से डिवाइड करते हो तो अगर आपका रिजल्ट फ्रैक्शन में आ रहा है तो उसका फर्स्ट वाला डिजिट आपके आउटपुट में आ जाएगा। जैसे मैं 11 डिवाइड बाई 5 करता हूं तो मेरे पास क्या आना चाहिए आउटपुट के अंदर, आ, दो आना चाहिए। अभी देखते हैं दो आता है या नहीं आता है। देखिए दो आ गया। इसका मतलब क्या हुआ, जो भी पॉइंट के बाद की चीजें हैं वो क्या हो रही है, नेग्लेक्ट हो जा रही है। ऐसा क्यों हो रहा है? Java का एक रूल है कि अगर आप एक इंटीजर को इंटीजर से डिवाइड करोगे, याद रखिए अगर आप एक इंटीजर को इंटीजर से डिवाइड करोगे तो रिजल्ट हमेशा इंटीजर आएगा। अगर वो वैल्यू पॉइंट में आ रही है तो पॉइंट की सारी बाद की सारी वैल्यू डिस्कार्ड हो जाएगी। अगर आपको एग्जैक्ट रिजल्ट लाना है तो इनमें से किसी भी एक वैल्यू को डेसिमल बनाना पड़ेगा। यानी 11 डिवाइड बाई 5.0 करते हैं तो अब देखिए अपने पास रिजल्ट क्या आता है। देखिए अब की बार 2.2 आ गया। या फिर मैं ये करता हूं 11.0 डिवाइड बाई 5 कर देता हूं तो अभी अपने पास रिजल्ट सेम ही आना चाहिए। अभी करता हूं, देखिए अब की बार भी सही आ रहा है। और अगर मैं 11.0 डिवाइड बाई 5.0 करता हूं तो भी अपने पास क्या है, रिजल्ट सेम ही आएगा। देखिए अपने पास रिजल्ट सेम आया। इसलिए फ्रेंड्स Java के अंदर आपको हर एक ऑपरेटर को ध्यान से समझना होगा, क्योंकि हर एक ऑपरेटर पे कुछ ना कुछ रूल्स अप्लाई होते हैं। अगर आप वो रूल मिस करते हो तो कहीं ना कहीं आपका कोड इनकरेक्ट रिजल्ट प्रोड्यूस कर सकता है। अब मान लीजिए कि आप परसेंटेज कैलकुलेट करने वाला प्रोग्राम बनाए हो, जो कि क्या करेगा, स्टूडेंट के परसेंटेज कैलकुलेट करेगा। तो मान लीजिए कि एक स्टूडेंट ने 600 में से उसको नंबर आए हैं 450, तो मैं 600 डिवाइड बाई 450 करता हूँ, मल्टीप्लाई 100 करता हूँ, तो अगर अपने को परसेंटेज कैलकुलेट करना है तो इसका रिजल्ट आना चाहिए। चलो मैं यहाँ पे पाँच सौ बावन कर देता हूँ, ठीक है, जिससे भाग पूरा पूरा ना चाहिए। तो अब क्या है कि हम ये उम्मीद कर रहे हैं कि रिजल्ट है वो 17.1 या 16.1 ऐसा आना चाहिए, लेकिन अगर मैं इसको रन करता हूं तो देखिए हमारे पास रिजल्ट कैसा आता है। तो हमारे पास देखिए रिजल्ट डायरेक्ट 75 आया, जबकि एग्जैक्ट वैल्यू 75 नहीं है, 75 पॉइंट कुछ है। तो वो पॉइंट लाने के लिए हमको इसके आगे या फिर डॉट जीरो लगाना पड़ेगा या फिर इसके आगे डॉट जीरो लगाना पड़ेगा। यानी कि जब भी अपन division परफॉर्म करते हैं हमारे पास एक वैल्यू पॉइंट में होनी चाहिए अगर आपको एग्जैक्ट वैल्यू चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, अब आपको कहोगे सर मेरे पास तो नंबर 451 है तो इसको मैं डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करूंगा। मान लीजिए मेरे पास एक वेरिएबल है, उसके अंदर वैल्यू असाइन है 451। जैसे आप कह रहे हो कि सर जैसे मैंने एक वेरिएबल बनाया है इंट टोटल मार्क्स, ठीक है, और इसके अंदर कैसी कैलकुलेट होके मेरे पास टोटल मार्क्स हुए हैं 524, ठीक है। अब मेरे को यहाँ पे टोटल परसेंटेज निकालने, एक बार मैं इनको नीचे कर देता हूं, तो एस आउट करना है मेरे को परसेंटेज, टोटल परसेंटेज, परसेंटेज, और अब मेरे को यहाँ पे करना है 524 मल्टीप्लाई 100 डिवाइड बाई 600। अब आप कह रहे हो कि सर देखिए मेरे पास 524 है, वो इंटीजर टाइप का, तो मैं इसको डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करूंगा। मेरे को तो यहाँ पे इस तरीके से लिखना पड़ेगा ना, टोटल मार्क्स, और ये मान लीजिए कि यहाँ पे टोटल ऑब्टेन मार्क लिख देता हूं मैं, ठीक है, यहाँ पे टोटल ऑब्टेन्ड मार्क्स और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ total marks, total marks, total marks हमारे पास कितने का एग्जाम हुआ, 600 का हुआ, जिसमें से मेरे आए हैं कितने, T O T A L total marks, यहाँ पे मैं लिखता हूँ टोटल ऑब्टेन्ड मार्क्स, ठीक है। अब देखिए मैंने परसेंटेज कैलकुलेट करने के लिए क्या किया है कि मेरे कितने नंबर आए, मल्टीप्लाई 100 डिवाइड बाय टोटल मार्क्स। अब अपने पास क्या है कि अगर मैं इसको रन करता हूं तो देखिए मेरे पास क्या आता है रिजल्ट में, तो देखिए मेरे टोटल परसेंटेज आ गए 87, लेकिन ये परसेंटेज क्या है, गलत है। क्यों? क्योंकि ये परसेंटेज एक्चुअल में डेसिमल में आने चाहिए थे, यानी 87.5, 87.4 ऐसे कुछ आने चाहिए।
लेकिन ये रिजल्ट वैसा नहीं आया। तो अब आप कहोगे कि सर मैं इस टोटल मार्क्स को, ये यहाँ पे टोटल मार्क्स है, इसको मैं डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करूंगा, इसके आगे ऐसे पॉइंट जीरो लिखूंगा? नहीं, ये चीज तो गलत है। तो कोई भी नंबर आपको दिया गया है, इसको अगर आपको दूसरे डेटा टाइप में कन्वर्ट करना है, जैसे ये इंटीजर के अंदर है, अगर आपको इसको डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करना है ये जानेंगे हम अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जिसके अंदर हम सीखेंगे टाइप कन्वर्जन, जिसके अंदर हम क्या करेंगे, इंटीजर को डबल में कन्वर्ट करना सीखेंगे, डबल को इंटीजर में कन्वर्ट करना सीखेंगे। जैसे ये 524 इंटीजर है तो इसको अपन डबल में कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो इन सारे कन्वर्जन को हम अपने नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। लेकिन अभी आप एक चीज समझिए, एक रूल को, बाकी सब पे रूल सेम अप्लाई होता है, सिर्फ दो जगह रूल डिफरेंट हो रहा है कि एक तो मॉडुलस के केस में क्या होता है, अगर फर्स्ट नंबर छोटा है सेकंड नंबर से तो आपका रिजल्ट क्या आएगा, हमेशा फर्स्ट नंबर आएगा। दूसरा division के केस में रूल क्या है कि अगर आप एक इंटीजर को दूसरे इंटीजर से डिवाइड करते हैं तो आपके जो डॉट से पहले की वैल्यू है, जैसे आप 21 में 5 का भाग देते हो तो 4 पॉइंट कुछ आना चाहिए, 2 आना चाहिए, तो आपका रिजल्ट में क्या आएगा, 4 ही आएगा। क्यों? क्योंकि आप एक इंटीजर को इंटीजर से डिवाइड कर रहे हो। लेकिन अगर आपको एक्चुअल रिजल्ट चाहिए तो आपको ऊपर या नीचे, यानी कि या तो ऊपर की वैल्यू को डेसिमल में कन्वर्ट कीजिए या नीचे की एक वैल्यू को डेसिमल में कन्वर्ट कीजिए या दोनों को डेसिमल में कन्वर्ट कीजिए, यानी कि एटलीस्ट वन वैल्यू डेसिमल के अंदर होगी तभी आपका क्या है एक्चुअल रिजल्ट आएगा। तो फ्रेंड्स अब आप इसकी प्रैक्टिस कीजिए, और अगर मैं आपको वो सेम एक्सप्रेशन जो हमने अपने एग्जाम्पल में लिया उसको भी एक बार आपको रन करके दिखा देता हूं। जैसे हमने क्या लिखा था, अगर मैं नीचे आता हूं, two into three modulus five, two into three modulus five minus four by nine into three plus two plus two, ठीक है। अब इसको भी अपन डायरेक्टली रन कर सकते हैं, देखते हैं रन करने पे क्या आता है। मैं इसके नीचे की सारी चीजें शायद मैंने हटा दी है, ठीक है, चलो इसको भी मैं हटा देता हूं। रन करते हैं तो अभी भी क्या है कि रिजल्ट अपना सही नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि मैं एक division परफॉर्म कर रहा हूं और division परफॉर्म करने के लिए ये मस्ट है कि आपकी एक वैल्यू डेसिमल के अंदर होनी चाहिए। देखिए मेरा डायरेक्ट रिजल्ट 3 आ गया, लेकिन अगर इसी को मैं 4.0 कर देता हूं तो देखिए अपना रिजल्ट चेंज हो जाएगा। तो देखिए आगे अपना 1.66 जो भी है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि अपना रिजल्ट चेंज हो रहा है किसके बेसिस पे, अगर अपनी वैल्यू डेसिमल है या नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आई होगी। अगर आपको operators में कोई भी दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बेझिझक बेझिझक पूछिए, लेकिन आपको इसके ऊपर प्रैक्टिस करना बहुत ज्यादा जरूरी है। आप क्या है कि कोई भी वेबसाइट पे जाइए या गूगल पे जाइए और सर्च कीजिए arithmetic operator इंटरव्यू क्वेश्चन और आप उनको एक्सप्लोर कीजिए, क्योंकि टॉपिक बहुत छोटा है। आप रियल वर्ल्ड के अंदर आपको सिर्फ इनमें से दो ही रूल याद रखने हैं कि एक तो मॉडुलस में अगर फर्स्ट नंबर छोटा है तो रिजल्ट, अ, फर्स्ट नंबर आ जाएगा, अदरवाइज नॉर्मल आएगा, और division के केस में एक नंबर आपका एटलीस्ट डेसिमल में होना चाहिए। ये दो ही रूल याद रखने हैं अगर आप रियल वर्ल्ड के अंदर कोई प्रोजेक्ट बनाओगे। लेकिन आपको क्या है, अगर एक्चुअल कॉन्सेप्ट जानना है डीप के अंदर जो आपकी इंटरव्यू में भी हेल्प करे, तो उसके लिए आप क्या है थोड़े बहुत इंटरव्यू क्वेश्चन एक्सप्लोर कर सकते हो। बाकी मैंने आपको बता दिया है, फिर भी अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप मुझे मेरे कमेंट सेक्शन या टेलीग्राम चैनल पे जरूर पूछिए। तो फ्रेंड्स चलिए इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं और मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। आप इस चीज की प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स छोटी-छोटी चीजें ही क्या है कि आपको इंटरव्यू के अंदर फंसा सकती है, और यही छोटी-छोटी चीजें आपका पूरा पूरा सॉफ्टवेयर खराब कर सकती है। मान लीजिए कि आपने एक यूनिवर्सिटी का सॉफ्टवेयर बनाया और उसके अंदर आपने ऐसी गलती कर दी, ऐसी गलती करते ही आपका जो परसेंटेज है वो कभी भी फ्रैक्शन में आ ही नहीं रहा है, आपका हमेशा बिल्कुल इंटीजर टाइप का रिजल्ट आ रहा है। तो लोग घबरा जाएंगे कि यार मेरे परसेंटेज तो गलत कैलकुलेट हो रहे हैं, और फिर समझ रहे हो आपकी नौकरी तो गई। तो चलिए friends, bye bye, take care. आप चीजों की प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि प्रैक्टिस ही आपको परफेक्ट बनाएगी। चलिए, थैंक यू।